Hello everyone, TrueEnglishClassesandJobUpdates YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ English Practice Set 28। और ये जो प्रैक्टिस सेट है ये स्पेशली haryana Police और ग्राम सचिव के लिए, जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो लीजिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो फर्स्ट, अ, जो क्वेश्चन है, in each of these questions out of four alternatives choose the one which best expresses the meaning of the given word. यानी चार ऑप्शन मिलेंगे आपको, और जो इसका बेस्ट जो ऑप्शन है, जो इससे मीनिंग जिसका मिलता है सेम है, वो आपने बताना है। ठीक है, तो क्लिमसी का मीनिंग आपने बताना है, एम्पैथी, काइंडनेस, सिंपैथी या फॉरगिवनेस। तो क्लिमसी का मतलब है इसमें जो राइट है वो है फॉरगिवनेस, यानी क्षमा कर देना किसी को, क्षमा याचना, सेम वर्ड हमने बताना है, तो ये इसका राइट है। और आप सभी ने कमेंट करके बताना है कि आप, आपके इसमें कितने ठीक हुए हैं। और जो English practice set है वो आपकी परफॉर्मेंस को भी जज करने के एक अच्छा तरीका है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भी आपकी परफॉर्मेंस कितनी अच्छी और कितनी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है, in the following question four words have been given in the option, चार वर्ड दिए गए हैं। You have to choose correct option for the word which is an adverb. तो इनमें से चार ऑप्शन में से हमने बताना है एडवर्ब कौन सा है। एडवर्ब यानी एडवर्ब क्या होता है, जो वर्ब की भी विशेषता बताए, जो वर्ब के मीनिंग में भी कुछ जोड़ दे, एडजेक्टिव के मीनिंग में भी कुछ जोड़ दे, और खुद वर्ब, खुद एडवर्ब के मीनिंग में भी कुछ जोड़ दे। ठीक है, कैसे, मैं एक एग्जांपल के द्वारा आपको समझाता हूँ। जैसे भाई, अ, he walks slowly, he walks slowly, तो वॉक्स की यहाँ पे स्लोली ने विशेषता बताई है, वॉक्स वर्ब है और वॉक्स में जोड़ा गया, अभी चलती है कैसे, स्लोली, धीरे धीरे, तो स्लोली एडवर्ब है। यहाँ किसकी विशेषता बताई, वर्ब की। ठीक है, वेरी स्लोली, तो इसका मतलब एडवर्ब की ही विशेषता बता दी। तो जो एडवर्ब, एडवर्ब की वर्ब की एडजेक्टिव की विशेषता बताई उसको एडवर्ब कहते हैं। तो अब इनमें से हमने देखना है भाई राइट क्या हो सकता है, ग्लूमी, ये भी अंधकार में होना, ग्लूमिंगली, ग्लूमिंगली कोई वर्ड नहीं है, ग्लूमिली, ठीक है, ग्लूमिली होता है अंधकार में, अंधेरे वाला प्लेस। तो और मोस्टली ये भी एक पहचान है कि भी एल वाई हमें मिलता है, लेकिन ये तो वर्ड ही नहीं है, ग्लूमी है और ग्लूमीफुल आप कह सकते हो, ग्लूमीफुल एडजेक्टिव कह सकते हो, तो ग्लूमिली इसमें एडवर्ब है।
जो नेक्स्ट आपके लिए, इसमें आपने प्रीपोजिशन फिल करनी है। कैट को कहा गया है sit dash your granny will you, क्या आप अपनी ग्रेनी के पास बैठेंगी, पास, ठीक है। इन इनटू तो है ही नहीं, अब कंफ्यूजन है दो में, बिसाइड में और बिसाइड्स में। तो मैं आपको बता देता हूँ, बिसाइड्स होता के अलावा, के अतिरिक्त, ये इसमें नहीं हो सकता। तो बिसाइड मतलब पास, नियर, ठीक है, ये इसका सिनोनिम भी पूछ लिया जाता है कई बार, तो ये इसका राइट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके लिए, अ, ये है choose the word opposite in meaning, विपरीतार्थक, उल्टा, रिवील्ड उद्घाटित करना। कई बार ये पूछा गया है, अ, रिवील्ड होता है उद्घाटित करना और कंसील्ड होता है छिपा लेना, तो ये इसका राइट है। और नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई तरीके से ये इंपॉर्टेंट है। Find the plural among the following, इसमें हमने प्लूरल बताना है कौन सा है, न्यूज़ है, मैथमेटिक्स है, सोर्स है या फिजिक्स है। तो देखने में तो सारे ये प्लूरल लगते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊं वही, अ, जो न्यूज़ है, जो मैथमेटिक्स है और जो फिजिक्स है, ठीक है, फिजिक्स है, ये सारे सिंगुलर हैं। इसमें जो सोर्स है वो इसमें प्लूरल है। क्यों है मैं आपको ये समझा देता हूँ एक बार। अ, यदि हम सीजर्स की बात करें, ठीक है, कैंची, टोंग्स की बात करें मतलब चिमटा, और भाई हम करें पजामाज, पजामाज की हम बात करें, ठीक है, जो पेयर में है। इसके अलावा हम बात, ये सारी वो चीज़ें जो पेयर में, यदि हम बात करें गोगल्स, चश्मों की हम बात करें, ठीक है, अ, ऐसे वर्ड जो सारे पेयर में है वो प्लूरल कहलाते हैं, वो सारे प्लूरल होते हैं जिनके साथ में हमने इज एम आर में से किसका यूज़ करना है, आर का, हैज़ हैव में से किसका यूज़ करना है, हैव का। इसके अलावा वाजवर में से हमने किसका यूज़ करना है, वर का। लेकिन वो सिंगुलर भी बन जाते हैं। सिंगुलर वो कब बनते हैं, यदि उनके आगे, उनके आगे एक वर्ड यूज़ किया जाए, a pair of, a pair of use किया जाए तो उनको सिंगुलर माना जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई तरीके से पेपर में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है, uh, fill in the gap with suitable conjunction fill करना है हमने। We dash love dash honour him, uh, तो इसमें पेयर हमने देखना है। पेयर, uh, देखो दो के साथ में यट आता सही पेयर है, uh, वेदर और वेदर के साथ और भी आता है फील और, लेकिन इसमें हम देखेंगे भाई सेंस कौन सी सही है। We both love and honour him, तो ये जो पेयर है ये इसमें सही है, हम उसे लव भी करते हैं और उसका ऑनर, उसका सम्मान भी करते हैं, तो ये इसमें बिल्कुल राइट है। तो अब हम नेक्स्ट, अ, देखने जा रहे हैं, आइडेंटिफाई करना है tense in the following sentence. इसमें हमने ये बताना है कि भी टेंस कौन सा है।
Had the government made a mistake, क्या सरकार गलती कर चुकी थी। अ, हिंदी क्या बनती है छोड़ो, लेकिन आप देखो इसमें हैड और थर्ड फॉर्म का यूज़ किया गया है, और हैड और थर्ड किस में यूज़ होती है भाई, पास्ट परफेक्ट में यूज़ होती हैं। हैज़ हैव किस में यूज़ होती हैं, प्रेजेंट परफेक्ट में यूज़ होती हैं। तो इसमें हम देखेंगे, अ, इसमें तो हैड थर्ड है तो पास्ट परफेक्ट देखेंगे, ये पास्ट परफेक्ट ऑप्शन सी इसमें राइट है। अब जो नेक्स्ट सेंटेंस है ये हम देखने जा रहे हैं। Uh, in the following sentence you have to fill up blank correctly so as it express the existence of something in the past. तो यहाँ ये चीज़ नोट करने की, इसमें existence in the past, past में किसी का अस्तित्व रहा हो और आपको मॉडल फिल करना हो तो मैं बता देता हूँ भाई, आपने कुछ भी नहीं सोचना है, सीधा आपने यूज टू फिल करना है। ये सारे काट देंगे हम और किसका यूज़ करेंगे, यूज टू। क्यों? जब पास्ट हैबिट की बात है, कोई चीज़ पास्ट में हुई है और मॉडल्स की बात है, तो आपने यूज टू का उसमें यूज़ कर देना है। तो ये इसमें राइट है। अब हम इसमें नेक्स्ट देखने जा रहे हैं, नेक्स्ट सेंटेंस इसमें देखेंगे कौन सा सही है। इसमें करना क्या है, the sentence given here is in active voice, you have to choose from alternative the correct passive voice. Passive voice change करना है तो डोंट प्लक फ्लावर्स, इसको हम इस तरीके से भी यूज, अ, चेंज कर सकते हैं। अ, you are advised, you are advised, you are advised not to, not to pluck the flowers. लेकिन हमने ऑप्शन देखने हैं क्या है, ठीक है। एक तरीका और है इसका, इस तरीके भी चेंज कर सकते हैं, you are forbidden, you are forbidden not to pluck flowers. लेकिन ऑप्शन देखो किस तरीके से है। ऑप्शन में ये हम देखेंगे इसमें लेट का यूज़ किया गया है, ठीक है। तो लेट का जो फार्मूला वो किस तरीके से है, सबसे पहले लेट का यूज़ करते हैं, फिर लास्ट जो ऑब्जेक्ट है उसको ले, अ, लेकर आते हैं लेट फ्लावर्स, ठीक है। फिर बीच में यूज़ करते हैं बी का, let flowers, uh, not be plucked, क्योंकि इसमें नॉट भी है तो not be plucked, let flowers not be plucked. तो ऑप्शन इसमें जो, जो थर्ड है वो, वो सही रहेगा इसमें, ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन थर्ड इसमें बिल्कुल सही रहेगा। दोबारा मैं आपको बता देता हूँ, ये जो है ऑप्शन थर्ड ये इसमें राइट है। नेक्स्ट है, uh, in the question the sentence has been given in indirect speech, indirect में है। In the option for, uh, changed forms of direct speech have been given, out of which one is correct, select the word one. तो एक हमने उसमें से सेलेक्ट करनी है। इन्होंने किया क्या है भाई देखते हैं। Uh, he requested her to wait there till he return, यानी ऑलरेडी इनडायरेक्ट में है, we have to change it, uh, in direct, direct में हमने चेंज करना है। तो हम देखेंगे रिक्वेस्टेड है, ठीक है, और रिक्वेस्ट कब आता है, जब सेंटेंस में पक्का आपको प्लीज़ मिलेगा। तो अब हम देखेंगे भाई रिक्वेस्टेड है तो सेड टू तो चेंज किया ही किया है, जैसे यहाँ भी सेड टू है, सेड टू है, सेड टू है, ये, ये तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अब रह गए ये ऑप्शन, तो ही रिक्वेस्टेड हर, तो ही सेड टू हर, इतना तो पक्का है, जैसे ये रहा he said to her. To wait there, तो फिर आगे प्लीज़ का यूज़ करना, कोमा इन्वर्टेड कोमा स्टार्ट, तो please wait there till I return, तो इसका ऑप्शन भी यही है, टिल आई रिटर्न। आई क्यों? क्योंकि आई फर्स्ट पर्सन है तभी तो ये किसमें चेंज होगा, ही में, और फर्स्ट फॉर्म है तभी तो किसमें चेंज होगी, सेकंड फॉर्म में चेंज होगी। तो ऑप्शन इसका जो, अ, थर्ड है वो राइट है। यदि आपको डायरेक्ट चेंज करना आता है इनडायरेक्ट में, तो इनडायरेक्ट को भी आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट सेंटेंस हम इसमें देखने जा रहे हैं, ये किस चीज़ का देखते हैं एक बार। ये आप देखें, identify the tense in the following sentence. I had never been visited by him before. तो बिफोर वैसे भी आपको पता है बिफोर किसमें यूज़ किया जाता है, बिफोर uh, पहले एड थर्ड आती है बिफोर के आगे, तो वो हमेशा कौन सा होता है, पास्ट परफेक्ट होता है, बाद में सेकंड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है, इसमें हम देखने जा रहे हैं, ये आप देखें यहाँ, इसको एक minute. Uh, in the following question four alternatives have been given, out of four options given one is gro-, uh, grammatically incorrect. एक वो बताना भाई जो ग्रामेटिकली सही नहीं है, तो हमने इसमें से एक वो देखना है। ही सीम्स सैड, ठीक है, these grapes are, uh, I think you are wrong, these grapes are tasting sure. तो इसमें जो ग्रामेटिकली रॉन्ग है वो है, uh, uh, third. He has a cellular phone, ये ठीक है। शी सीम्स, uh, सैड, uh, ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन जो थर्ड है वो इनकरेक्ट है। नेक्स्ट की हम बात करें तो इसमें क्या करना है, use correct tense and fill in the blank to make the correction. Yesterday है तो सीधी सेकंड फॉर्म भरनी है, ठीक है। लास्ट है तो भी सीधी सेकंड फॉर्म भरनी है। एगो है तभी सी, अ, सेकंड फॉर्म, लॉन्ग एगो तो भी सीधी सेकंड फॉर्म भरनी है। अपने पास टाइम है, जैसे कोई भी उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है, उन्नीस सौ अड़तालीस की बात है, हिस्टोरिकल फैक्ट है, शाहजहाँ वगैरह की बात है, कोलंबस की बात है, सेकंड फॉर्म भरनी है। लेकिन नोट आई तो did not first, लेकिन उस सेंटेंस में बाई चांस आपको नोट मिल जाए तो did not first, लेकिन इसमें नहीं है तो इसमें सीधी सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं भाई किस चीज़ का, identify the sentence with no adverb. वो सेंटेंस हमने ढूंढना है जिसमें एडवर्ब नहीं है। तो आप ध्यान से देखें, ही बिहेव्स बेस्ट, इसमें तो है क्योंकि वर्ब की विशेषता बता दी। सी सिंग्स वेल, इसमें भी गाने वर्ब की विशेषता बता दी, वेल इनफ, और एडवर्ब की भी बताई। He is the best boy, the patient is much better, ये भी है। तो जो थर्ड है इसमें एडवर्ब नहीं है, ये आपने पोज करके भी अच्छे तरीके से समझ लेना है। नेक्स्ट है Choose appropriate preposition. Don't loiter dash the street. Loiter होता है आवारागर्दी करना, तो इन द स्ट्रीट ये आसान है, गली में आवारागर्दी नहीं करनी। नेक्स्ट है भाई इसमें use appropriate compound, compound conjunction हमने फिल करना है, संयुक्त जिसको हम बोलते हैं। To fill of the blank to make sentence complete. You can borrow the book, आप बुक को बोरो कर सकते हो, ठीक है। uh, कब? Dash you return it soon, यदि आप इसको जल्दी पहुंचाओ तो। प्रोवाइडेड दैट, इसका मतलब होता है बशर्ते, शर्त है, बोरो तो कर सकते हो आप लेकिन जल्दी आपको ये वापस करनी पड़ेगी, ये शर्त है, बशर्ते इसका जो राइट है। नेक्स्ट है ये इडियम से है, to take the bull by horns, यानी जो बैल है उसका सामना करना, सींगों से पकड़कर उसका सामना करना, यानी समस्या से सीधे टकरा जाना। To grapple courageously with a difficulty that lies in way, यो जो समस्या तुम्हारे सामने है साहस से उसका मुकाबला करना, ठीक है, नहीं तो बुल के सामने कौन आए भाई, तो बुल का सामने आकर मुकाबला करना मतलब समस्या से घबराना नहीं। One, one, one word substitution है, custom of having many wives, जो भाई कई प्रथा ऐसी जो ज़्यादा पत्नियां उसमें रखता तो पोलीगेमी इसका राइट होता है, ठीक है, ये इसमें राइट है। नेक्स्ट है one word substitution, a person who does not believe in any religion, जो किसी धर्म में, uh, विश्वास ना करता हो, पैगन, बीए में एक पोएम भी आते हैं पैगन, यानी ये पैगन है इसका। फाइंड द करेक्टली स्पेल्ट आपने इसमें बताना है, और ये तो भाई जिसका पेपर था उसने अपने काउंट कर रखे मार्क्स वगैरह। तो आर्टिकुलेट, वैसिलेट, गेस्टिकुलेट या कैलकुलेट, तो इसका जो रॉन्गली स्पेल्ट है वो है वैसिलेट। वैसिलेट होता है संदेह करना, और right spelling should be V A C I double L A T E, ये इसकी राइट स्पेलिंग होनी चाहिए थी, तो इसमें रॉन्गली स्पेल्ट है। तो ये कुछ सेंटेंसेस थे, अ, जो मैं आपके लिए लेकर आया था इस English practice set में। आई होप आपको ये अच्छे लगे होंगे और वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। तो सभी दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्स-, सब्सक्राइब भी करें और अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिएगा। Thanks for watching, thank you, good bye.